आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन हमसे कहा गया है कि with a standard rectangular bar magnet, हमारे पास एक स्टैंडर्ड rectangular bar magnet है तो time period in a uniform magnetic field is four second ठीक है? मतलब एक स्टैंडर्ड rectangular bar magnet हम magnetic field में रखते हैं तो उसका टाइम पीरियड आता है हमारे पास फोर सेकेंड। हमसे आगे क्या रखा है कि जो अब bar magnet है हमने इसको cut parallel to its length in four equal pieces में, ठीक है? bar magnet को हमने फोर इक्वल पीसेस में कट कर दिया है। हमसे पूछा गया है कि time period in uniform magnetic field, ठीक है, when the piece is used कितना हो रहा होगा, और बोला गया है कि हमने bar magnet की ब्रेथ इज़ वेरी स्मॉल, ठीक है? मतलब ऐसा कुछ दे रखा है कि हमारे पास एक bar magnet था, ये ये हमारे पास एक bar magnet था, ठीक है? इसका मैं ये नॉर्थ पोल बोल देता हूँ और ये साउथ पोल बोल देता हूँ, ठीक है? हमने इसको इसकी लेंथ के अक्रॉस पैरेलल कट कर रखा है फोर इक्वल पीसेस में, मतलब इसको ऐसे कुछ कट कर दिया, ठीक है? इसको ऐसे कुछ कट कर दिया हमने, cut parallel to its length, मतलब अगर हमारे पास अब चार bar magnet बन चुके हैं, ठीक है, जिनकी लेंथ सेम है, जिनकी लेंथ अभी भी सेम है, मतलब मैग्नेटिक लेंथ उन सबकी सभी सेम है एल, ठीक है, मैग्नेटिक लेंथ सबकी अभी भी एल सेम है। ऐसे हमारे पास चार bar magnet हो गए। लेकिन आप देख सकते हैं इनकी पोल स्ट्रेंथ क्योंकि हमने आधी हो जाएगी, ठीक है, वन फोर्थ हो जाएगी क्योंकि हमने इनको फोर इक्वल पीसेस में कट कर रखा है, तो हर की अब पोल स्ट्रेंथ हमारे पास एम बाई फोर हो गई, ठीक है। तो मैग्नेटिक मोमेंट कितना हो रहा होगा सबका, मैग्नेटिक मोमेंट हो जाएगा हमारे पास M dash equals to M by four into L, ठीक है। यानी पहले अगर इसका मैग्नेटिक मोमेंट एम होता, अगर ऐसा मान लेते हैं कि अभी जो ओरिजिनल था उसका मैग्नेटिक मोमेंट हमारे पास एम था, एम इंटू एल के बराबर, तो अब हो गया हमारे पास एम बाय फोर हो गया, अब हमारे पास एम बाय फोर हो गया। तो आप देख सकते हैं कि इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया भी चेंज हो जाएगा। मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना होता है इसका, मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है हमारे पास M into L square plus P square upon में ट्वेल्व चल रहा होता, ठीक है। मोमेंट ऑफ इनर्शिया इसका M into L square plus P square by twelve, क्योंकि एल लेंथ तो अभी भी सबकी कांस्टेंट है, ब्रेथ ब्रेथ ही सबकी चेंज हो रही है। लेकिन आप देख सकते हैं हमसे कहा गया है कि मैग्नेट की जो बार की ब्रेथ है उसको हमें स्मॉल बोलना है, तो हम इतनी मतलब जो बी अगर हमारा स्मॉल है एल के कंपेरिजन में, ठीक है, एल बहुत बड़ा है बी के कंपेरिजन में, तो एल स्क्वायर और बहुत बड़ा हो जाएगा, तो हम इसको सीधे M L square by twelve भी लिख लेते हैं, M L square by twelve, ठीक है। तो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया चेंज नहीं हो रहा होगा, ठीक है, क्योंकि ब्रेथ को हमने नेग्लेक्ट मार दिया है, तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया सबका सेम है। तो आप जानते हैं कि जो टॉर्क एक्सपीरियंस करता है वो, उसकी वैल्यू होती थी हमारे पास आई अल्फा इक्वल्स टू होता था हमारे पास एम बी साइन थीटा, और स्मॉल डिफ्लेक्शन थीटा के लिए एम बी थीटा हो रहा था, ठीक है। तो हम डिस्प्लेसमेंट अपॉन में एक्सेलरेशन की वैल्यू रहती आ जाती थी हमारे पास आई अपॉन में एम बी, यानी जो टॉर्क लग रहा, यानी जो टाइम पीरियड होता है इसका, उसकी वैल्यू आती थी हमारे पास two pi square root of displacement upon में एक्सेलरेशन होता था, यानी आई अपॉन में एम बी हो रहा था, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट हमारा थीटा एंगुलर डिस्प्लेसमेंट और एंगुलर एक्सेलरेशन अल्फा होता, उसकी वैल्यू आई अपॉन में एम बी आ गई। तो टाइम पीरियड ये बन रहा था हमारे पास। तो आप देख सकते हैं कि मैग्नेटिक फील्ड बी की वैल्यू सेम है सबकी, ठीक है। अभी भी जो चार bar magnet बन जाएंगे हमारे, उनको अगर हम उसी मैग्नेटिक फ़ील्ड में रखेंगे, यानी बी की वैल्यू सेम है सब में, ठीक है? बी की वैल्यू सब में सेम है। मोमेंट ऑफ़ इनर्शिया आई की वैल्यू भी सब में सेम है M L square by twelve ठीक है? M L square by twelve वो भी सब में सेम है। तो चेंज हो रहा है वो मैग्नेटिक मोमेंट हो रहा है, ठीक है? और एक का मैग्नेटिक मोमेंट अब बन गया M dash M by four तो जो न्यू टाइम पीरियड हो रहा होगा टी डैश उसकी वैल्यू होगी हमारे पास two pi under root of I same है सबका। एम की जगह एम डैश पुट करेंगे एम डैश यानी एम बाई फोर ठीक है? एम बाई फोर यानी ये फोर ऊपर आ जाएगा इंटू बी चल रहा होता हमारे पास, ठीक है? यानी आई अपॉन एम भी सेम हो रहा था तो आप देख सकते हैं फोर अंडर रूट में बाहर आएगा तो टू हो जाएगा, यानी two into two pi square root of I upon में एम बी चल रहा होता, ठीक है? आई अपॉन एम बी हमारा ओरिजिनल टाइम पीरियड टी था, यानी टू टी बन गया। तो जो हमारा नया टाइम पीरियड आया टी डैश वो हो गया ओरिजिनल के टू टाइम्स ठीक है? ओरिजिनल टाइम कितना लग रहा था हमारे पास? ओरिजिनल टाइम उसका लग रहा था फोर सेकेंड ठीक है? तो जो नया टाइम लग रहा होगा टी डैश इक्वल्स टू आ जाएगा टू इंटू फोर ठीक है, यानी एट सेकेंड क्योंकि ओरिजिनल हमें दे रखा था फोर सेकेंड लग रहा था। जब हमने उसे कट नहीं किया था और उसको यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फ़ील्ड में रखा था, तब टाइम पीरियड था उसका फोर सेकेंड तो अभी टू इंटू टी बन रहा था, यानी टू इंटू फोर यानी एट सेकेंड तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारे पास एट सेकेंड है, यानी ऑप्शन बी ऑप्शन बी हमारे इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है? Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।